हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है इस YouTube channel exam news पर। दोस्तों, रेलवे की बहुत बड़ी अपडेट सामने आई है। NORTHERN RAILWAY के बारह सौ चौंसठ सेलेक्टेड एएलपी का training schedule release कर दिया गया है। ये एएलपी वही वैकेंसी है जो रेलवे द्वारा 2018 में रिलीज की गई थी। रेलवे के ज़्यादातर जोन्स में एएलपी की ट्रेनिंग या तो ख़त्म हो चुकी है या फिर लास्ट Batch उनका ट्रेनिंग पर चल रहा है। लेकिन NORTHERN RAILWAY के कैंडिडेट्स को बहुत लंबा इंतजार करना पड़ा। अगर इस वैकेंसी के डीवी और मेडिकल की बात करें तो जून 2019 में कंडक्ट कराया गया था। तब से बच्चे ज्वाइनिंग और ट्रेनिंग का इंतजार कर रहे थे। इनका पैनल अक्टूबर से दिसंबर के बीच रिलीज किया गया था 2019 में। NORTHERN RAILWAY में स्टूडेंट्स का तीन बोर्ड से सिलेक्शन होता है, rrb allahabad, आरआरबी चंडीगढ़ और आरआरबी जम्मू। इन सभी की ज्वाइनिंग अप्रैल 2020 में एक्सपेक्टेड थी, लेकिन कोरोना ने आकर इन सभी स्टूडेंट्स के सपनों पर पानी फेर दिया और इन स्टूडेंट्स को एक साल से ज़्यादा इंतज़ार करना पड़ा। तब से ही NORTHERN RAILWAY के स्टूडेंट्स ज्वाइनिंग और training schedule का वेट कर रहे थे। इन एक सालों में इन स्टूडेंट्स ने न जाने क्या क्या किया, चाहे ट्विटर वार हो, चाहे इनके हेडक्वार्टर बड़ौदा हाउस का घेराव हो, चाहे एमपी से मिलना हो, चाहे रेल भवन जाकर ऑफिशियल्स को अपनी बात बतानी हो। NORTHERN RAILWAY बचे हुए एएलपीज के शेड्यूल बनाने को रेडी ही नहीं था। रेलवे के एक्स सीईओ वीके यादव ने नवंबर और दिसंबर में तीन प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्लियरली कहा कि रेलवेज के बचे हुए सभी एएलपीज की ज्वाइनिंग अगस्त से पहले स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन इन सभी प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी NORTHERN RAILWAY पर कोई असर नहीं पड़ा। इसके उलट NORTHERN RAILWAY ने जनवरी के महीने में एक नोटिस निकाला देश के बड़े न्यूज़पेपर्स और ट्विटर के माध्यम से कि जो बचे हुए बारह सौ चौंसठ एएलपीज हैं उनकी ज्वाइनिंग और ट्रेनिंग जून 2021 से शुरू की जाएगी। इसके बाद इन बचे हुए बारह सौ चौंसठ एएलपीज का सब्र का बाँध टूट गया। तब से कैंडिडेट्स ट्विटर कैंपेनिंग और अन्य प्रयासों में लग गए। आखिरकार इन सभी की मेहनत रंग लाई और कल शाम को ही NORTHERN RAILWAY ने बचे हुए बारह सौ चौंसठ एएलपीज का training schedule release कर दिया। तो इस वीडियो में दोस्तों हम उस training schedule को देखेंगे और क्या उसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसको भी जानेंगे। बच्चे पहले training schedule का वेट कर रहे थे, लेकिन जैसे training schedule आ गया अब बच्चों के बहुत से डाउट आने लगे हैं, जैसे कि शेड्यूल के बाद अब आगे प्रोसेस क्या है, Single Traction Training का क्या मतलब है, इससे कोई नुकसान तो नहीं होगा, तो मुझे तो मैकेनिकल मिला था तो मैं इलेक्ट्रिकल ट्रेनिंग कैसे करूंगा। इस तरह के डाउट्स कैंडिडेट्स पूछने लगे हैं। ज्वाइनिंग मेरिट वाइज होगी या कैटेगरी वाइज होगी। और सबसे बड़ा डाउट जो सामने आ रहा है वो है कौन सा Batch मिला मुझे। तो इस वीडियो में हम NORTHERN RAILWAY के शेड्यूल को एनालाइज करेंगे, कौन से महीने में कौन सा Batch जाएगा, कौन कौन से ट्रेनिंग सेंटर में Batch जाएगा और आपका नंबर कब आएगा। और आप सभी एएलपी कैंडिडेट्स के जितने भी डाउट्स है ये सारे डाउट्स इस वीडियो में क्लियर किए जाएंगे। इस वजह से वीडियो थोड़ा लंबा रह सकता है, लेकिन आप वीडियो को अंत तक देखेंगे तो इस वीडियो के बाद आपके एक भी डाउट्स नहीं रहेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम NORTHERN RAILWAY के रिलीज किए गए शेड्यूल को देख लेते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं शेड्यूल 4 फरवरी को रिलीज किया गया था। यह letter Northern Railway headquarter Baroda house द्वारा NORTHERN RAILWAY के सभी डिविजन्स को लिखा गया है। सब्जेक्ट में आपको दिख जाएगा 72 working day single traction training of 1264 candidates. दोस्तों सिर्फ 72 दिन की Single Traction Training होगी इन सभी स्टूडेंट्स की।
आगे इस वीडियो में मैं Single Traction पर डिटेल में बात करूंगा। अभी लेटर को आगे देख लेते हैं। इस लेटर में कहा गया है कि जीएमएनआर ने Single Traction Training अप्रूव कर दी है और इन सभी ALPs की ट्रेनिंग 10 मई से लेके 20 नवंबर तक चलेगी फेज्ड मैनर में। जो ट्रेनिंग सेंटर होंगे वो GRTA Chandausi, DTC Ludhiana, Alambagh, TKD और ईटीसी गाजियाबाद। और उसके बाद अपने अपने डिविजन्स पर डिविजनल ट्रेनिंग। एक इंपॉर्टेंट लाइन ये लिखी गई है, जो NR के डीटीसी है, डीजल ट्रेनिंग सेंटर है, वो भी कैंडिडेट्स को इलेक्ट्रिकल ट्रैक्शन की ट्रेनिंग देंगे। जब आगे आप इस लेटर को पढ़ेंगे तो इस लेटर में लिखा गया है कि रेल मिनिस्ट्री, एमएचए और होम मिनिस्ट्री के जो गाइडलाइंस है कोविड के रिगार्डिंग वो फॉलो किए जाएंगे ट्रेनिंग के दौरान। अब इस नोटिस के नेक्स्ट पेज पर चल लेते हैं, यानी एनेक्सर वन में, जहां आपको ट्रेनिंग शेड्यूल दिया गया है। दोस्तों, ये नोटिस बिल्कुल ऑफिशियल और ऑथेंटिक है, वेबसाइट पर भी आज या कल में अपलोड कर दी जाएगी, इसलिए इसकी सत्यता पर बिल्कुल भी संदेह न करें। दोस्तों, हम इस नोटिस के नेक्स्ट पेज पर आ चुके हैं। आप देख सकते हैं 1264 कैंडिडेट्स को चार Batch में डिवाइड किया गया है, जी, एच, आई और जे। जी, एच और आई 320 320 के Batch है और जो जे Batch है वो 304 स्टूडेंट्स का Batch है। आपकी ट्रेनिंग सिर्फ Single Traction की होगी, इसका मतलब आप सभी की ट्रेनिंग सिर्फ इलेक्ट्रिकल की कराई जाएगी। अभी आपको डीजल की ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी। इसके फ़ायदे और नुकसान मैं आगे की वीडियो में बात करूंगा। कुछ स्टूडेंट्स को ये ट्रेनिंग शेड्यूल समझ नहीं आया, उन सभी के लिए बता दूं कि ट्रेनिंग आपकी 27 प्लस 27 प्लस 18 डेज की रहेगी, यानी टोटल 72 डेज। तो इन बहत्तर दिनों में से 27 दिन आपकी ट्रेनिंग जेआरटीआई चंदौसी में होगी और ये सब के लिए कंपलसरी है, क्योंकि जेआरटीआई चंदौसी में ट्रांसपोर्टेशन की ट्रेनिंग कराई जाती है। जो जी Batch है वो 10 मई को जाएगा, जो एच Batch है जो 14 जून को जाएगा, जो आई Batch है वो 16 जुलाई को जाएगा और जो लास्ट Batch, लास्ट और जे Batch है वो 20 अगस्त को ट्रेनिंग के लिए जाएगा। जो नेक्स्ट कॉलम आपको दिया गया है वो डीटीसी का दिया गया है। ये NORTHERN RAILWAY के डीजल ट्रेनिंग सेंटर्स थे जहां पर पहले डीजल की ट्रेनिंग कराई जाती थी। पहला है आलमबाग, दूसरा है टीकेडी तुगलकाबाद, तीसरा है एलडीएच लुधियाना। लेकिन इन तीनों ट्रेनिंग सेंटर्स पर अब इलेक्ट्रिकल की ट्रेनिंग दी जाएगी। कुछ बच्चे आलमबाग जाएंगे, कुछ बच्चे तुगलकाबाद जाएंगे और कुछ बच्चे लुधियाना जाएंगे। अगर हम बात करें किस डिवीजन के बच्चे कहाँ जाएंगे, तो आलमबाग सिर्फ लखनऊ के कैंडिडेट्स को भेजा जाएगा, टीकेडी में दिल्ली और मुरादाबाद के कैंडिडेट्स को भेजे जाएंगे और लुधियाना में फिरोजपुर और अम्बाला के कैंडिडेट्स को भेजे जाएंगे। अब आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ईटीसी गाजियाबाद में किसकी ट्रेनिंग कराई जाएगी फिर। दोस्तों, जब मैंने 27 प्लस 27 प्लस 18 बताया था, उसमें से 27 डेज आपको जेआरटीए में जाना है और नेक्स्ट 27 डेज में से आपको या तो डीटीसी में भेजा जाएगा या फिर ईटीसी में भेजा जाएगा, लेकिन ट्रेनिंग दोनों जगह आपको इलेक्ट्रिकल की कराई जाएगी। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको डीटीसी में भेजा जाए या फिर ईटीसी में भेजा जाए। जैसे ही आप 27 दिन की ट्रेनिंग कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद 18 डेज की डिविजनल ट्रेनिंग के लिए आपको अपने डिवीजन में भेजा जाएगा। तो जो इलेक्ट्रिकल की ट्रेनिंग है वो डीटीसी और ईटीसी दोनों मिला के कराई जाएगी। तो जब आप इन सभी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को ऐड करेंगे तो आपको 320 मिल जाएगा, यानी इन 320 स्टूडेंट्स को 27 दिन की इलेक्ट्रिकल ट्रेनिंग के लिए चार सेंटर में डिवाइड किया गया है, जिसमें से सबसे ज़्यादा कैपेसिटी गाजियाबाद की है, जहाँ पे 120 बच्चे जाएंगे।
लुधियाना में पचास बच्चे जाएंगे, टीकेडी में सौ बच्चे भेजे जाएंगे और आलमबाग में पचास बच्चे भेजे जाएंगे। जैसे आपकी इलेक्ट्रिकल ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी, उसके बाद एटीन डेज के डिविजनल ट्रेनिंग के लिए आपको अपने डिवीजन भेज दिया जाएगा। वहाँ एक साथ ही तीन सौ बीस बच्चों की ट्रेनिंग होगी। नीचे बॉक्स में आपको डिविजनल ट्रेनिंग की डिटेल दी गई है कि कितने दिन की कौन सी ट्रेनिंग कराई जाएगी। डिवीजन में फुट प्लेट की ट्रेनिंग है, लॉबी की है या एयर ब्रेक की ट्रेनिंग है। तो दोस्तों आशा है आप सभी को ये शेड्यूल समझ में आ गया होगा और अभी भी किसी के पास कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अब चलते हैं आगे की तरफ और देखते हैं शेड्यूल कैसा रहेगा आप सभी के लिए। दोस्तों हिंदी में कहावत है, देर आए दुरुस्त आए। वह कहावत आप कह सकते हैं सटीक बैठती है इस शेड्यूल को देखकर, क्योंकि दोस्तों आपकी कैपेसिटी इंक्रीज कर दी गई है। पहले 250 या 260 के बैचेस की बात चल रही थी, लेकिन जो बैचेस बनाए गए वो 320 के बनाए गए हैं। Next only single traction training, तो ट्रेनिंग आपको Single Traction कराई जाएगी, डीजल ट्रेनिंग नहीं दी जाएगी, सिर्फ इलेक्ट्रिकल की ट्रेनिंग दी जाएगी। नेक्स्ट है एवरी मंथ न्यू बैच, इसका मतलब हर मंथ एक न्यू बैच आएगा, एक बैच से दूसरे बैच का गैप दो से तीन महीने नहीं जाएगा, जैसे कोरोना के बाद निकाला गया शेड्यूल में NR ने किया था। Next all division candidates in every batch, ऐसा नहीं है कि सिर्फ लखनऊ और मुरादाबाद के कैंडिडेट्स को ही पहले बैच में जगह दिया गया है, सभी डिवीजन के स्टूडेंट्स को उनके रेशो के हिसाब से शेड्यूल में जगह दी गई है। ये सभी चीज़ें दोस्तों आपको पता ही थी। अब चलते हैं सबसे बड़े पॉइंट कैंडिडेट्स के डाउट की तरफ। तो ये कैंडिडेट्स के कुछ डाउट्स की लिस्ट है। पहला जो कैंडिडेट्स का डाउट है कि Single Traction Training का मतलब क्या है और Single Traction Training होने से उनका नुकसान होगा या फायदा होगा। तो पहले डाउट से ही शुरू करते हैं। आप सभी ने rrb allahabad या आरआरबी चंडीगढ़ द्वारा रिलीज किया गया पैनल जरूर देखा होगा। मैं आपको पैनल की तरफ ही ले चलता हूँ। ये rrb allahabad का फाइनल पैनल है जो नौ जनवरी को रिलीज किया गया था। जब इस पैनल में आप नीचे जाएंगे तो आपको स्टूडेंट्स की कैटेगरी मिल जाएगी कि किस कैटेगरी में किसका सिलेक्शन हुआ है। जो कैटेगरी वन था इसमें वो इलेक्ट्रिकल के लिए था और कैटेगरी टू था जो मैकेनिकल के लिए था। लेकिन जब आप NR में आएंगे तो सिर्फ आपको यहाँ पे पोस्ट टू NR लिखा दिखाएगा। इसका मतलब NR में सिर्फ मैकेनिकल ही ब्रांच है, यहाँ पे इलेक्ट्रिकल कोई ब्रांच है ही नहीं। तो आपको समझ आ गया होगा कि आप सभी का सिर्फ मैकेनिकल ही ब्रांच है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि इंडियन रेलवे इलेक्ट्रिफिकेशन की तरफ बढ़ रहा है और 70 टू 80% इलेक्ट्रिफिकेशन हो भी चुका है और आने वाले दो तीन सालों में 100% इलेक्ट्रिफिकेशन हो जाएगा। NR में सिर्फ मैकेनिकल डिपार्टमेंट है, लेकिन NR में डीजल की ट्रेनिंग सिर्फ 20 से 25% है। तो इसका मतलब क्या हुआ, जब सभी स्टूडेंट का सिलेक्शन मैकेनिकल के लिए हुआ है, इसका मतलब वो डीजल गाड़ियाँ चलाएंगे, लेकिन डीजल गाड़ियाँ तो सिर्फ है 20%, यानी 80-85% गाड़ियाँ इलेक्ट्रिकल है। तो फिर NR में इलेक्ट्रिकल ट्रेनिंग चलाएगा कौन? इसलिए NR अपने जोन में डुअल Traction Training करवाता है। डुअल ट्रैक्शन का मतलब होता है दोस्तों, यानी आपको डीजल गाड़ियों का भी ट्रेनिंग दी जाएगी और इलेक्ट्रिक गाड़ियों का भी ट्रेनिंग दी जाएगी, जिससे आप दोनों गाड़ी चलाने में आसानी रहेगी। जिस वजह से NR का ट्रेनिंग शेड्यूल छः मंथ तक खिंचता था। लेकिन दोस्तों कोरोना की वजह से जो बचे हुए बारह सौ चौंसठ एल पी थे उनका ट्रेनिंग का नंबर एक साल से नहीं आ रहा था। इस वजह से NORTHERN RAILWAY ने डिसाइड किया है कि कैंडिडेट्स को सिर्फ Single Traction की ट्रेनिंग दी जाएगी। इसका मतलब आप सभी को सिर्फ इलेक्ट्रिकल की ट्रेनिंग दी जाएगी। अब कुछ कैंडिडेट्स के डाउट होते हैं कि इससे फायदा या नुकसान है। तो दोस्तों NR ने शेड्यूल जल्दी करने के चक्कर में Single Traction Training start करवाई है। हो सकता है आप सभी को ट्रेनिंग के एक या दो साल बाद डीजल ट्रेनिंग करवाई जाए, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपको डीजल ट्रेनिंग न करवाई जाए और आगे फ्यूचर में आपसे सिर्फ इलेक्ट्रिकल गाड़ियाँ ही चलवाई जाएँ। अगर नुकसान की बात करें दोस्तों तो आपको कुछ भी नुकसान नहीं है इसमें। जैसा कि आप जानते हैं कि डीजल की गाड़ियाँ ओल्ड मॉडल की होती हैं, थोड़ा नॉइज़ भी करती हैं, और इलेक्ट्रिकल की गाड़ियाँ ऑटोमेटेड होती हैं। तो इससे आपको फायदा यह है कि आपको इलेक्ट्रिकल गाड़ियाँ दी जाएंगी आगे फ्यूचर में। अब चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेरी की तरफ। नेक्स्ट क्वेरी और सबसे बड़ी क्वेरी जो है कि मुझे कौन सा Batch मिला। तो दोस्तों ये जानने के लिए आपको ट्रेनिंग शेड्यूल की तरफ चलना पड़ेगा फिर से। आपको इस ट्रेनिंग शेड्यूल में हर डिवीजन के Batch वाइज कैंडिडेट्स दिख रहे होंगे। फर्स्ट Batch में दिल्ली के नब्बे, लखनऊ के नब्बे, मुरादाबाद के नब्बे, फिरोजपुर के बीस और अम्बाला के तीस। अगर ट्रेनिंग मेरिट वाइज होती है, जैसा कि पैनल वन में हुआ था, और इस पैनल में भी एट्टी टू नाइन्टी परसेंट यही चांस है कि मेरिट वाइज बुलाया जाएगा, तो फिर आपके डिवीजन में जो आपकी रैंकिंग है उस रैंकिंग के हिसाब से आपका नंबर आएगा। मान लीजिए लखनऊ के पैनल में आपकी रैंकिंग हंड्रेड पे है और फर्स्ट Batch में नाइन्टी कैंडिडेट जा रहे हैं, तो आपका नंबर एच Batch में आएगा। अगर आपकी रैंकिंग दो सौ है तो पहले Batch में नब्बे और दूसरे Batch में नब्बे, यानी एक सौ अस्सी बच्चे पहले Batch और दूसरे Batch में चले गए। अगर दो सौ रैंक है आपका तो आपका नंबर आई Batch में आएगा। जो आप रैंक देखिएगा वो डिवीजन की लिस्ट में देखिएगा, ना कि NR के लिस्ट में। तो आशा है दोस्तों आपकी ये क्वेरी भी सॉल्व हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट्स हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेरी की तरफ। नेक्स्ट जो क्वेरी है दोस्तों, ज्वाइनिंग सबके साथ होगी या Batch वाइज होगी। अगर हम पैनल वन की बात करें, सभी कैंडिडेट्स का एक साथ ही ज्वाइनिंग करवाया गया था, लेकिन कोरोना के बाद ये सभी सिचुएशन चेंज हो चुकी हैं। अब हो सकता है आप सभी को Batch वाइज बुलाया जाए। नेक्स्ट क्वेरी है दोस्तों, ट्रेनिंग पर हॉस्टल मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो दोस्तों ट्रेनिंग पर हॉस्टल मिलने के पूरे चांसेस हैं, क्योंकि जो हर ट्रेनिंग की कैपेसिटी रखी गई है और डीओपीटी के पिछले गाइडलाइंस के हिसाब से रखी गई है। मैक्सिमम कैपेसिटी ट्रेनिंग की सौ ही रखी गई है। इतने स्टूडेंट्स तो कोरोना के टाइम में भी ट्रेनिंग कर रहे थे और आप सभी की ट्रेनिंग मई से स्टार्ट होगी, उस टाइम तक सिचुएशन और इंप्रूव हो चुकी रहेगी, तो इसलिए आप सभी को ट्रेनिंग पर हॉस्टल जरूर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेरी है दोस्तों, joining letter कब आएगा। दोस्तों बड़ौदा हाउस हेडक्वार्टर का सारा काम कंप्लीट हो चुका है, अब जो काम करने की बारी है वो डिविजन्स की बारी है। दोस्तों उम्मीद है कि आप सभी के लेटर्स मार्च एंड से रिलीज होने स्टार्ट हो जाएंगे। आपको बीस से पच्चीस दिन का टाइम दिया जाएगा अपने ज्वाइनिंग डॉक्यूमेंट्स कंप्लीट करने के लिए। ज्वाइनिंग लेटर्स के बारे में बाकी डिटेल्स डिवीजन द्वारा जल्द ही सूचित किया जाएगा। आशा है आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर अब भी किसी स्टूडेंट्स का डाउट है कोई तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को subscribe जरूर करें और आगे आने वाले ALP training से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन के लिए इस चैनल को subscribe जरूर करें। धन्यवाद।